नमस्कार नेपाली मित्रों, दोस्तों आज नेपाली क्रिकेट टीम का मैच देख के मजा आ गया। जबरदस्त विस्फोटक पारी खेली आज नेपाली बैट्समैनों ने और नया लड़का Deb Khanal 18 साल का, उसने भी छियासठ रन मार दिए। और सिरीज अभी खत्म नहीं हुई, नेपाल ने पहले ही सिरीज जीत ली। और दोस्तों पहले लगा था कि दो रन नेपाल की टीम बना पाती है या नहीं बना पाती है, लेकिन दोस्तों अनिल शाह फर्स्ट जो पहले बैट्समैन आए उन्होंने 20 बॉल में 50 रन ठोक डाले। हालांकि शेख केवल 10 रन बनाए, लेकिन AK Shah ने तीन छक्के मारे और सात चौके मारे। और दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या रही कि जो नए बैट्समैन थे Deb Khanal, जिनके बारे में मैंने कहा था डेढ़ महीना पहले कि इनको बहुत जल्दी नेपाल की ए टीम में शामिल किया जाएगा, वो पहला मैच खेलते ही छिहत्तर रन बना दिए उसने। इसी मैच में Deb Khanal ने छिहत्तर रन बनाए, जिसमें इन्होंने तीन छक्के मारे और चार चौके मारे, माफ कीजिए दो छक्के और छिहत्तर रन बनाए। यानी ये नेपाल का फ्यूचर का सबसे बढ़िया विस्फोटक बैट्समैन होने वाला है Deb Khanal. और दोस्तों Rohit Paudel ने भी आज बहुत ही अच्छा खेला, सत्तासी रन बनाए इन्होंने, चार छक्के मारे, आठ चौके मारे। और सबसे अच्छी बात रही कि जब कनाडा की टीम लगातार रन बनाते जा रही थी और तब Rohit Paudel ने बॉलिंग की और दो विकेट लिए, यानी आज का मैच भी Rohit Paudel ने ही जिताया। पिछले मैच में Rohit Paudel ने चार विकेट लेके मैच को जिताया था और मान सकते हैं कि आज भी Rohit Paudel की बहुत अच्छी भूमिका रही, इन्होंने कप्तानी पारी खेली है। दोस्तों इस पूरे मैच में लगभग तीस चौके और दस छक्के लगे हैं, या ग्यारह छक्के लगभग जोड़ना पड़ेगा, कितने छक्के लगे हैं, दस लगे हैं, ग्यारह दोस्तों ग्यारह, ग्यारह छक्के लगे हैं। यानी आज बहुत बढ़िया और विस्फोटक तरीके से नेपाली बैट्समैनों ने खेला है। भीम सार्की भी अपनी लय में नजर आए, 21 बॉल में 23 रन इन्होंने बनाए और सराफ ने 8 बॉल में 14 रन बनाए, इन्होंने भी लगभग स्ट्राइक रेट के हिसाब से बढ़िया खेला। कहने का मतलब है कुल मिला जुला के यदि आपने आज का मैच देखा होगा तो आपको खूब मजा आया होगा इस मैच को देखने में, और नेपाल की पारी को देखने में तो और मजा आया होगा, क्योंकि एक समय ऐसा जरूर लगा था कि नेपाल की टीम दो सौ पिचासी रन बना पाती है या नहीं बना पाती, लेकिन नेपाल की टीम ने तो 45 ओवर में ही दो सौ पिचासी रन बना लिए थे, दो सौ सत्तासी रन, और पांच ओवर अभी बाकी थे। यानी कनाडा की टीम 300 पार भी कर देती तो भी नेपाल ये मैच जीत जाता। और दोस्तों आपको ये भी पता होगा कि हांगकांग के साथ में आज नेपाल महिला क्रिकेट था, उसमें भी नेपाल ही जीता है। उसमें हांगकांग ने पहले खेलते हुए चौरासी रन बनाए। जवाब में नेपाली टीम ने केवल दो विकेट के नुकसान पर ही पिचासी रन बना लिए और हांगकांग में भी नेपाल जीत गया। वहाँ पर वहाँ पर ओमन प्रीमियर कप चालू हो गया है, यानी आज नेपाल ने दोनों मैच जीते। दोस्तों, कभी-कभी नेपाल की टीम बड़े विस्फोटक तरीके से खेलती है। 2023 में भी लगभग ऐसे ही खेला है। हाँ, जब बड़ी टीमों के सामने खेलती है नेपाली टीम तो विस्फोटक तरीके से नहीं खेल पाती है। हाँ, टी ट्वेंटी का एक मैच जो इंडिया के साथ में हुआ था उसमें नेपाली टीम ने बड़े विस्फोटक तरीके से खेला था। मैंने उस मैच को देखा था। 189 रन शायद नेपाली टीम ने उसमें बनाए थे और भारत ने 201 रन बनाए थे। तो उसमें देखा था मैंने, नेपाली टीम ने बहुत अच्छे विस्फोटक तरीके से खेला था वो मैच। जैसे कि आज भी नेपाली टीम ने बढ़िया और बहुत ही ज़्यादा विस्फोटक तरीके से इस मैच को खेला है। यही लय जिसे कहते हैं, इसे बरकरार रखना चाहिए। और ये लय में यदि नेपाल बरकरार रहता है तो नेपाल की टीम बहुत जल्दी टॉप टेन में शामिल हो सकती है। धन्यवाद।